रोमन काल की आयतिहासिक विरासत ये तारागुना में आपको हर जगह मिलेगी दूसरी इसवी में बने इस एमफिथेटर में चादा हजार लोग बैठ सकते थे यहां गलेडियेटर और शेरों की लड़ाई होती थी तारागुना 2000 साल पहले रोमन सत्ता का सैन्य और राजनीतिक केंद्र था नया शहर इसी एतिहासिक धरोहर के साथ बना है ये गली सरकस का हिस्सा थी उस समय में यहां बग्यों की प्रतियों की दाएं होती थी हजार और लोग आते थे ये आज शहर का बाजार है इंटीक सरकस की क्या बात है तारागुना के संग्रहाले के निदेशक जैसे लोगों के लिए शोध की एकदम सही जगे है बग्गी चलाने वाले साथ चक्कर काटते जो सबता के दिनों का प्रतिक था चार टीमें होती जो साल के चार मौसमों जैसी थी सब कुछ धर्म से जुड़ा था लेकिन निवासियों में सबसे ज़्यादा अकर्शन सरकस का था उस समय ऐसे लोग थे जो किसी टीम के फैन थे और शर्त लगाना लोगों की पसंद का काम था सरकस का एक हिस्सा अलग से सारक्षित किया गया है बाकि सब किसी ने किसी की निजी समपती है दुकान या रस्तरों है ये एक समय में घुडों का अस्तबल था और सरकस के दर्शकों की एक जगह भी यहां जो आज खाना खा रहा है वो अपने आप जान जाता है कि 2000 साल पहले लोग कैसे रहते होंगे साल में एक बार मेई के महने में हफ़ते भर रोमन काल के पकवान पेश किये जाते हैं हर रस्तरा में बहुत मसालों के साथ पकाया जाता है मचली के अलावा शेहद और सुखे फलों का भी खूब इस्तमाल होता है शहर के केंद्र में रोमन सथ्था का प्रशासनिक केंद्र था यहां रोमन कॉलोनी के प्रतिनिदे इखट्टा होते यहां से दुनिया की राजनिती चलती यहां का फोरम आर्ट फुटबॉल के मैदानों जितना बड़ा था ये बगीचे वाला खूब बड़ा इलाका था यहां रोमन काल के शासकों के पुतले भी थे इनके जरीये वे अपनी ताकत दिखाना चाहते थे कुछे दूर तारागोना के मुख्य सड़क पर जोआन बलाकेस के दुकान है अपनी खास मूर्थियों और गहनों के कारण बेतारागोना से बाहर भी खूब मशहूर है उन्हें आर्ट नूबों से लेकर इंटीक तक साबसे प्रेरना मिल दी है और रहसे उन्हें बहुत अच्छे लगते हैं उनके लॉकेट के आकरुती उनकी अंतरात्मा का प्रतीक है बच्पन में मैं एतिहासिक चार दिवारी में पुराने पत्थरों से खेलता था और मुझे लगता है कि उसी कारण रोमन इतिहास का मुझ पर असर पड़ा इस पारकिंग हाउस में भी एक राज छिपा है यहां कई किलोमेटर लंबी सुरंग का दर्वाजा है यह 1996 में मिली सुरंगों पर खोज करने वाले जोसे लुईस अलमी नाना और सर्गियो गरानाडोस का साल्स एक पतली गली दिखाते हैं जिसे रोमन इस्तिमाल क्या करते थे यह सुरंग 20 मीटर नीचे तक जाती है केतलोनिया में पाई गई सुरंगों में यह सबसे बड़ी है चटानों और पानी के संपर्क में रहना शानदार है और इस भावना के साथ सुरंग पर शोध करना कि उपर इनसानों और जीवन से भरपूर एक शहर है कई जेगे पानी में जाना होता है और पानी मटमेला है इतना गंदा कि कंप्यूटर दिखाई नहीं देते यह इतना मुश्किल है इसलिए हमें रसी का सहरा लेना पड़ता है और उसे पकड़ कर रखना पड़ता है परियटक चाहें तो धर्ती के नीचे की दुनिया में उतर सकते हैं लेकिन टूर बुक करना और फिट होना बहुत ज़रूरी है तारकोना में सहसी और इतिहास कारों के लिए कुछ ना कुछ है और उन परियटकों के लिए भी जो शहर के मौसम का लुथ उठाना चाहते हैं